katrina Kaif और विकी कौशल एक साथ करने जा रहे हैं फिल्म। तय हो गई मिसेज कटरीना की पति के साथ मूवी। इस वीडियो में आपको बताएंगे कैट की नई फिल्म से जुड़ी पूरी डिटेल। शादी के बाद katrina kaif और विकी कौशल की फिल्म को लेकर काफी चर्चा हो रही थी। फैंस इनके एक साथ स्क्रीन शेयर करने को लेकर पूछ रहे थे। अब कटरीना के करीबियों ने इससे सस्पेंस हटा दिया है। माना जा रहा है कि katrina kaif और विकी कौशल जल्दी एक नई फिल्म में दिखेंगे। इस मूवी को katrina kaif पहले ही साइन कर चुकी हैं, सिर्फ विकी कौशल की हाँ का इंतजार किया जा रहा था। ये पति पत्नी जिस फिल्म में एक साथ होंगे उसका नाम है zee le zara। खबरों के मुताबिक इस मूवी में विकी कौशल कैट के अपोजिट होंगे। कहा जा रहा है कि मूवी में भी ये पति पत्नी के रोल में नजर आ सकते हैं। एक करीबी ने इस सिलसिले में बताया, विकी कौशल को फिल्म में लेने का फैसला सुनहरा है और इस प्लान में एक्टर को katrina kaif के अपोजिट लेना है। फिल्म zee le zara इस कपल की पहली फिल्म होगी जिसमें दोनों साथ नजर आएंगे। ये मार्केटिंग ड्रीम है और फिल्म के प्रमोशन को और आसान बनाएगा। आपको बता दें, zee le zara movie में katrina kaif के अलावा Priyanka Chopra और Alia Bhatt का भी रोल है। यानी एक साथ तीन बड़ी हीरोइन इस फिल्म में एंट्री करेंगी। इन हीरोइनों के पहले मेल किरदार के लिए Faran Akhtar खुद को फिट कर चुके थे और दूसरे एक्टर के लिए विकी कौशल को रखा गया। फिल्म से जुड़े एक करीबी सूत्र के मुताबिक Faran Akhtar खुद को इस फिल्म से कास्ट कर रहे हैं और अब विकी भी इसमें शामिल हो चुके हैं। तो बस एक मेल लीड की जगह खाली है और एक शख्स को कास्ट करना आसान है, और वो भी उस फिल्म में जिसमें तीन फीमेल लीड्स हैं। बताया जा रहा है कि इस फिल्म में विकी कौशल को लेने के लिए katrina kaif ने ही अप्रोच की थी, जिसके बाद फिल्म से जुड़े लोगों ने विकी कौशल से संपर्क किया। अब चूंकि कैट की तरफ से प्रस्ताव दिया गया था, ऐसे में विकी कौशल कैसे मना करते। उन्होंने भी फिल्म पर अपनी मुहर लगा दी और इस तरह तय हो गया कि नए पति पत्नी बने विकी कौशल और katrina kaif फिल्म में भी पति पत्नी का ही कैरेक्टर करेंगे। आपको ये भी बता दें, zee le zara एक रोड ट्रिप मूवी है जिसकी कहानी तीन एक्ट्रेस के चारों तरफ घूमती है। ये तीनों ही इस रोड ट्रिप के लिए काफी एक्साइटेड रहती हैं और फिर इनके पार्टनर इनके पीछे पीछे घूमते हैं। ये मूवी जिंदगी न मिलेगी दोबारा से मिलती जुलती रहेगी। खास बात यह है कि katrina kaif, Priyanka Chopra और Alia Bhatt पहली बार स्क्रीन शेयर करेंगी। इससे पहले इन्होंने एक साथ फिल्म नहीं की थी। विकी और कैट की जोड़ी को लेकर फैंस अभी से एक्साइटेड हैं। इससे पहले भी चर्चा उठी थी कि विकी और कटरीना आदित्य धर की मूवी को एक साथ ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि बाद में ऐसा हुआ नहीं। बताया जाता है कि तब कैट ने शादी के लिए वेट करने को कहा था। इसके लिए उन्होंने विकी कौशल से भी बात की थी। दोस्तों, katrina kaif और विकी कौशल की फिल्म zee le zara को लेकर आप कितना एक्साइटेड हैं? क्या ये हिट हो पाएगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।